हेलो फ्रेंग्स वेलकम टू मैं चैनल लौन लाइवली मैं हूँ आर्थी और आज मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल और क्विक वे में बताऊंगी कि फाइव स्टार वाली कोल्ड कॉफी घर पर कैसे बना है फ्रेंग्स अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि जिससे मैं आगे कोई भी वीडियो डालूं तो आपको इसकी अपडेट्स तुरंट से मिल जाए तो फ्रेंग्स हमें चॉकलेट सिरप लिया है गार्निशिंग के लिए तो फ्रेंग्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं कोल कॉफी बनाना हम यहां पर लेंगे और इसमें हम कोफी को एड करेंगे वन ग्लास कोल कॉफी बनाने के लिए हमें एक छोटा टी स्पुन कोफी की ज़रूरत होगी कॉफी में घुलेगी नहीं और अगर लिक्विड में रहेगा तो बहुत अच्छी कॉफी बनेगी फ्रेंड्स अब हम जार लेंगे और उस जार में मैंने एक स्कूब वनिला आइस क्रिम लिया है हम इसमें आइस क्यूब्स डालेंगे करने गए अवर उसके बाद लास्त हम मिल्क आप करेंगे अब इसमें जो कॉल काफी का हमने लिक्विड ये तयार किया उसे हम आप करेंगे की तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हैं यह रेडी है अब हमें इसे मिक्सर में ब्लेंड करना है वन मिनिट तर तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है, you can see बहुत अच्छे से ब्लेंड हो चुका है, but first हम ग्लास डेकोरेट करेंगे, आपको नहीं करना है तो आप नहीं भी कर सकते हैं, अगर मुझे अच्छा लगता है, इसलिए में कर रही हूं, ऐसे चॉकलेट सिरफ लग आइसक्रिम वनीला एड़ कर सकते हैं, मैं आड़ कर दे रही हूं, फैंस हमारी कोल्ड कॉफी रेड़ी है, फाइब स्टार होटल वाली, जनरली जो होता है कॉफी में हम उपर से वनीला आइसक्रिम एड़ करते हैं, मगर मैंने इसको दूद और आइसक्रिम को और कॉफी को एक साथ ब्लेंड किया है, और मैंने इसमें शुगर आड़ नहीं क क्योंकि शुगर जितना कॉफी में कम होता है, उतना कॉफी का टेस्ट अच्छा आता, एसक्रीम एग खुद इतना शुगर होता है कि वह कॉफी के लिए, एक कॉफी के लिए काफी है, तो अगर आपको शुगर कम लगे तो आप उपर से आड़ भी कर सकते हैं, और चाहिद झाल झाल